हम रोज़ सुबह से लेकर शाम तक हमारे सबसे नज़दीकी सितारे को देखते हैं, जो हमारे सोलर सिस्टम का मुखिया है, और हम सभी सारी की सारी ह्यूमन सिविलाइजेशन अपने घर बार के साथ इस सूरज का चक्कर काट रहे हैं। निरंतर हर पल हर एक क्षण हम लगातार सफ़र कर ही रहे हैं। हमारा सूरज हमें रोशनी और गर्मी मुहैया कराता है। ये दोनों ही हमारी धरती को गर्म बनाए रखते हैं और यही गर्मी के कारण पानी यहाँ पर लिक्विड फॉर्म में रहता है और धरती पर जीवन फल फूल रहा है। बचपन से ही मैं सोचता था कि हमारा सूरज एक बहुत ही बड़ा आग का गोला है जो निरंतर स्पेस में जल रहा है, परंतु क्या सच में यह आग का गोला है? पर यह बिना किसी Oxygen के अंतरिक्ष में कैसे जल सकता है? इसी के बारे में आज हम जानेंगे आज के इस नए एपिसोड में। सो हेलो गाइस, मेरा नाम है कार्तिक, आप देख रहे हैं हमारा channel fascinated world of Cosmos. तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। हमारा सूरज पिछले 4.6 बिलियन ईयर से यूं ही जल रहा है। उस समय से जब ना तो कोई धरती थी और ना ही कोई मंगल। हमारा सूरज आसमान में दिखने वाले अधिकांश तारों की तरह ही एक नॉर्मल स्टार है। इस तरह के सितारे अंतरिक्ष में काफ़ी कॉमन होते हैं। हमारा सूरज ये G type main sequence star है, परंतु क्या आपने कभी भी सोचा है कि हमारा ये सूरज अंतरिक्ष में जल कैसे रहा है जहाँ कोई Oxygen नहीं है? वेल, आपने कभी ना कभी तो ज़रूर सोचा ही होगा, परंतु इसका जवाब सुनकर आप चौंक जाओगे। दरअसल हमारा ये सूरज अंतरिक्ष में जलता ही नहीं है, बल्कि इसकी ये चमक और ऊर्जा निकलती है इसके कोर में होने वाली एक खास प्रक्रिया की वजह से, जिसे हम कहते हैं स्टेलर न्यूक्लियस सिंथेसिस। इस प्रोसेस में दरअसल एटम्स का न्यूक्लियर फ्यूजन होता है। आप तो ये जानते ही होंगे कि तारे मुख्यतः हाइड्रोजन गैस से बने हुए होते हैं। तारों के कण हाइड्रोजन फ्यूजन के दौरान ये हाइड्रोजन के एटम हीलियम से बदल जाते हैं और इस प्रक्रिया के दौरान एनर्जी जनरेट होती है। इस प्रक्रिया को हाइड्रोजन बर्निंग भी कहा जाता है। लेकिन सही मायनों में यहाँ कुछ भी बर्न नहीं होता है, बल्कि सूरज की एक्सट्रीम ग्रेविटी हाइड्रोजन के एटम्स पर इतना ज़्यादा प्रेशर डालती है कि आपस में जुड़कर एक अपर एलिमेंट यानी हीलियम में बदल जाती है और इस प्रक्रिया के दौरान निकलने वाली ऊर्जा ही हमें धरती पर रेडिएट होती है। क्योंकि इस प्रोसेस में कोई भी ज्वलन यानी बर्न नहीं होता है, इसलिए इसमें Oxygen की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। हमारा सूरज असल में गर्म हाइड्रोजन प्लाज्मा का बना एक जाइंट बॉल है, जिसमें लगातार न्यूक्लियर फ्यूजन की प्रक्रिया हो रही है। हाइड्रोजन से हीलियम, हीलियम से कार्बन, कार्बन से नियॉन और नियॉन से Oxygen. इसमें लगातार हमारे सूरज का कोर और हैवी होता जा रहा है। हमारा सूरज बना है 91% ऑफ हाइड्रोजन, 8.9% ऑफ हीलियम तथा 0.1% ऑफ अदर हैवियर एलिमेंट से। ये नंबर समय के साथ बदलते रहेंगे। सो गाइस, आज के लिए बस इतना ही और उम्मीद है कि आपको अभी तक पता चल ही गया होगा कि ये बिना किसी Oxygen के अंतरिक्ष में कैसे जल रहा है। और अगर हाँ, तो इस वीडियो को एक लाइक करना तो बनता है। और अगर गाइस आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ साथ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलेगा। और ऐसी स्पेस से रिलेटेड वीडियोस और फैक्ट्स देखने के लिए यूट्यूब पर हमारे channel fascinated world of Cosmos को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साइड वाले नोटिफिकेशन बटन को भी क्लिक कर दीजिए, जिससे आप देख सके हमारी वीडियो सबसे पहले। So thank you for watching our video.